नमश्कार दोस्तों मैं प्रशान आप सभी का वन इंडिया में स्वागत करता हूँ टिम इन्या के लिए बहुत सारी अच्छी खबरे नई साल में नहीं आई हैं जबसे मेलबन भारती खिलाडियों का रेस्टोरेंट में बैठे हुए एक वीडियो वारेल हुआ है तभी से भारती टीम की खिलाडियों की मुश्किलें बढ़ गई है पहले ना सिर्फ खिलाडियों पर बायो सेक्यूर बबल प्रोटोकॉल को तोड़ने का आरोप लगा इसके लावा उन पर बीफ खाने को लेकर भी काफी बवाल मचा था इन सब के वीच ऑस्टेलियन मीडिया ने भी पूरी कुशिश की है कि टीम इंडिया की मुश्किलें कम ना हो प्रोईट शर्मा समेथ पांच खिलाडियों पर नियम तोड़ने का आरोप लगा गया था यहां तक कि इन खिलाडियों को आईसोलेशन में भी डाल दिया गया था अब ऑस्टेलियन मीडिया ने दावा किया है कि कई और खिलाडियों ने भी क्रिकेट ऑस्टेलिया के बायो बबल को तोड़ा है हाला कि कोरोना प्रोटोकॉल के उलंगन का रूप जिन खिलाडियों पर लगा है उसकी जाच क्रिकेट ऑस्टेलिया बूट द्वारक की जा रही है औसलेय मीडिया ने दावा किया कि कोहली और पांडिया दिसंबर 2020 के शिरुवात में सिद्नी के एक बेबी स्टोर में शॉपिंग करने पहुँचे थे यहां तक की दोनों खिलाडियों ने स्टोर के स्टाफ के साथ फोटो भी खिचवाई थी स्टोर ने अपने सोशल मीडिया एकाउंट पर एक महिला के साथ उनकी तस्वीर शेर भी की है जो अब सोशल मीडिया पर काफी वारल हो गई है वहीं एक और तस्वीर में विराट कोहली को शॉपिंग बैक के साथ देखा जा सकता है सिडनी में बेवी विलिच के नाम से एक शॉपिंग स्टोर है जिसके कुछ दस्वीर अब सोशल मीडिया पर वारल हो रही है इसके लावा एक अन्य रिपोर्ट में भी दावा किया गया है कि एडले टेस्ट मैच के एक हपता पहले या फिर बाद में कुछ भारती खिलाडी एक कैफे में गए थे और इस दोरान खिलाडियों ने मास्क नहीं पहन रखा था वहीं अगर बाद विराट कोली और हर्दिक पांडिया की शॉपिंग की करें तो ये सच भी हो सकता है क्योंकि हर्दिक पांडिया एपिल 2020 से पहले पता बने थे जबकि विराट कोली की पतनी अनुष्का शर्मा जनवरी 2021 में अपने पहले बच्चे को जन्म देने वाली है विराट कोली पहले टेस्ट मैच के बाद ही पैरेंटल लीग पर चले गए हैं और स्वदेश भी लौट आये हैं लाल गली इस वीडियो में इतना ही तमाम स्पूर्ट सब्डेट के लिए बने रहे हैं वन इंडिया के साथ